Very good evening, class 7, HolyChild School. Uh, we will continue biology chapter जहाँ से हम ख़त्म किए थे उसके बाद से हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं पेज 25। स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया। ऊपर एक पॉइंट है, some bacteria divide every 20 minutes, still others can double themselves every 9 minutes. तो कुछ बैक्टीरिया खुद को 20 मिनट में डबल कर लेते हैं और कुछ दूसरे जो है वो 9 मिनट में डबल हो जाते हैं। स्ट्रक्चर कैसा है भाई? अ टिपिकल बैक्टीरियल सेल हमको दिख रहा है फिगर 2.6 में, consist of a cell wall, ये बाहर का जो है ये सेल वॉल है आपका, सेल मेम्ब्रेन एंड साइटोप्लाज्म, ये तीन भाग हैं, cell wall, cell membrane and cytoplasm. Nucleus is not clearly defined and the cell organelles such as mitochondria and plastids are absent. तो इसमें न्यूक्लियस जो है बिल्कुल ठीक तरीके से डिफाइंड एक जगह पे नहीं रहता है, एवं इसमें कुछ सेल ऑर्गेनल्स, सेल ऑर्गेनल्स पहले ही बता चुका हूं, फिर बता रहा हूं, जो चीज़ें एक सेल के अंदर रहती है उनको बोला, बोला जाता है सेल ऑर्गेनल्स, और उनका एक फंक्शन होता है, काम होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड इनमें नहीं रहते हैं। Sometimes the cell wall is surrounded by a slimy layer called a capsule. कभी-कभी इसका जो सेल का लेयर है चारों तरफ स्लाइमी यानी चिपचिपा सा एक लेयर स्तर रहता है, इसको कैप्सूल बोला जाता है। दिख रहा है जैसे इसमें नीला नीला। Some bacteria have flagella for movement. कुछ कुछ बैक्टीरिया फ्लैजिला यानी ये जो धागे ऐसे निकले हुए हैं ये मूवमेंट के लिए रहते हैं। अब भाई बैक्टीरिया यूजफुल भी होते हैं, हार्मफुल भी होते हैं। तो पहले हम देखते हैं यूजफुल बैक्टीरिया के विषय में। Retting. Jute fibres are obtained by submerging the stems of jute plants in water. जो जूट यानी पाट जो बोलते हैं, जिसके बोरे बनते हैं और भी सारी काफी, काफी सारी चीज़ें बनती हैं, तो वो उनके जो फाइबर्स जो रेशे हैं उनको कैसे मिलता है, उनके जो पौधे होते हैं, पौधे के जो स्टेम होते हैं उसको हम पानी में डाल के सड़ाते हैं। The fibres of the plant are acted upon by bacteria and are easily separated from the stem. तो जब सड़ाते हैं पानी में तो बैक्टीरिया उनके ऊपर रिएक्ट करके आसानी से हम फिर रेशों को निकाल सकते हैं, इन्हीं की वजह से। The process is called retting, और इसी प्रोसेस को रेटिंग बोला जाता है। अगर ये बैक्टीरिया नहीं होंगे तो हम आसानी के साथ जो फाइबर्स है नहीं निकाल सकते। Now curing of tea and tobacco. Tea and tobacco leaves are subjected to certain bacterial action to produce a characteristic flavour. तो चाय और जो तंबाकू है उसके ऊपर कुछ बैक्टीरिया काम करते हैं और उन्हीं की वजह से उनका जो फ्लेवर है, गंध या सुगंध है, वो आता है। The flavour depends on the type of bacteria used and the degree of fermentation. This process is called curing. तो ये जो फ्लेवर है, चाहे तंबाकू का बोलो चाहे चाय पत्ती का, ये निर्भर करता है किस प्रकार का बैक्टीरिया यूज करा जाता है उसको फर्मेंट करने में, उसको ऊपर रिएक्शन के लिए, और इस प्रोसेस को बोलते हैं क्यूरिंग। सेटिंग ऑफ कर्ड, भाई दही हम लोग सब खाते हैं, दही जमाने के लिए जामुन चाहिए होता है, वो पूरा ही उसमें बैक्टीरिया होता है। Changing of milk into curd is brought about by the lactobacillus bacteria. उस बैक्टीरिया का नाम है लैक्टोबैसिलस, याद रखना आपको क्लास 10 तक। The lactose of milk is converted into lactic acid. तो दूध में पदार्थ रहता है लैक्टोज, उसको एसिड में बदलता है लैक्टिक एसिड में, यही bacteria. The lactic acid causes the milk to curdle, और यही लैक्टिक एसिड जब एसिड बन जाता है भाई, उसी से दही जमता है। नेक्स्ट हम लोग आता है भाई, ये एक्टिविटी है दही जमाने के लिए, इसको आप जरूर पढ़िएगा। टैनिंग ऑफ लेदर, चमड़ा जो है, चमड़ा बनाने में चमड़ा को न-, नरम बनाया जाता है। Bacteria are used in tanning of leather. Hides are exposed to bacteria and then treated with chemicals to convert these into leather. तो चमड़ा, चमड़े का जूता, लेदर, पर्स वगैरह जो यूज करते हैं, उसको पहले भाई बैक्टीरिया उसमें डाल दिया जाता है, बैक्टीरिया से उनको सड़ाया जाता है, उसके बाद केमिकल से साफ सफाई करके हमारा चमड़ा बनता है। विनेगर प्रिपरेशन, सिरका इसको बोलते हैं हम, पानी जैसा रहता है भाई, चाउमीन में डलता है और भी कई काम होते हैं। विनेगर जिसको हम केमिस्ट्री में एसिटिक एसिड बोलते हैं, हिंदी में सिरका बोलते हैं, is prepared by the action of bacteria such as Acetobacter. ये एक बैक्टीरिया का नाम है, an anaerobic aerobic bacteria. Aerobic bacteria मतलब जो ऑक्सीजन के सहायता से रिएक्शन करता है या काम करता है ऑन इथाइल अल्कोहल, ये भी केमिकल है, इसके ऊपर ये काम करता है, तब जाके विनेगर बनता है। प्रोडक्शन ऑफ फ्यूल, फ्यूल यानी ईंधन। Bacteria are widely used in the breakdown of biodegradable waste in biogas plants for the production of biogas. तो बायोगैस प्लांट्स में या बायोडिग्रेडेबल वेस्ट यानी जो सड़ जाते हैं उनमें आपका बैक्टीरिया यूज होता है क्या चीज़ बनाने के लिए, biogas. Biogas is a mixture of methane, carbon dioxide and other gases. तो बायोगैस जो निकलता है जैसे गोबर से निकलता है और भी हम लोग का जो इंसानों का जो वेस्ट है उससे भी बनता है। उसमें तीन गैसेस रहते हैं ज़्यादातर, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और कुछ अन्य गैसें रहते हैं। And is used as a fuel for cooking and lighting purposes. तो खाना पकाने के लिए एवं लाइटिंग यानी <coughs> बल्ब वगैरह जलाने या उनके जो स्ट्रीट लाइटिंग कई जगह यूज होते हैं। <coughs> The solid products that remain are used as manure. और बाकी गैस छोड़ के जो सॉलिड चीज़ बचा रहता है उसको खाद के हिसाब से हम लोग खेतों में यूज करते हैं। Gobar gas is a biogas which is obtained by the decomposition of cow dung by the action of certain bacteria. तो गोबर गैस भी एक ऐसी गैस है जो कि गोबर से, गोबर को बैक्टीरिया से सड़ा के या सड़ के बनता है। ये कुछ मीनिंग जरूर देख लेना, डिस्कस कर चुका हूं मैं।
नेक्स्ट आपका सीवेज ट्रीटमेंट। सीवेज यानी नाले वाले जो रहते हैं बड़े छोटे। Another use of bacteria is in sewage treatment plants in which bacteria are used to decompose the organic matter present in sewage. तो सीवेज बड़े बड़े जो नाले होते हैं शहरों में, तो उनमें काफ़ी सारे जो गंदगी है उनको सड़ा सड़ा देंगे तो साफ़ हो जाएगा, निकल जाएगा, तो उनको साफ़ करने में भी बैक्टीरिया की मदद ली जाती है। Nitrogen fixation, a type of bacteria namely rhizobium live in the root nodules of leguminous plants such as peas and beans. तो कुछ पौधे होते हैं जिनको हम लेगुमिनस प्लांट्स बोलते हैं, जैसे मटर हो गए, बीन्स हो गए, उनकी जड़ों में गोल गोल गांठ जैसे रहते हैं। आपके इसमें चित्र दिया नहीं हुआ है, गोल गोल गांठ जैसे रहते हैं छोटे छोटे, उन उन गांठों को बोलते हैं नोड्यूल्स, रूट नोड्यूल्स, उसमें ये बैक्टीरिया रहता है। These bacteria convert free nitrogen into soluble nitrates which enrich the soil and aid in the growth of plants. तो ये पौधों की ग्रोथ के लिए नाइट्रो नाइट्रोजन बहुत ज़रूरी है, लेकिन पौधे डायरेक्टली हवा से नाइट्रोजन नहीं ले सकते, उनमें वो क्षमता नहीं होता है। इसीलिए ये क्या करते हैं भाई, ये राइजोबियम बैक्टीरिया, अब भाई ये दोनों एक दूसरे का हेल्प करते हैं। पौधे क्या करते हैं, ये बैक्टीरिया को अपने जड़ों में रहने का जगह देते हैं, और ये राइजोबियम बैक्टीरिया क्या करता है भाई, हवा से नाइट्रोजन लेके उनको पानी इसमें मट्टी में मिक्स कर देता है नाइट्रोट्स, नाइट्रेट्स के रूप में, सॉल्यूबल नाइट्रेट्स जो कि मिट्टी में पानी में घुल सकते हैं, और वही पौधे अब्जॉर्ब करके अपने ग्रोथ के लिए यूज करते हैं। Recycling of matter, in the process of recycling of matter complex compounds are converted into simpler substances such as carbon dioxide, sulfates and nitrogen. तो रिसाइकलिंग जो होता है, मतलब एक चीज़ को फिर से इस्तेमाल करना, उसमें कई सारे चीज़ों को कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स यानी एक ही चीज़ जो बहुत चीज़ों से बना हुआ रहता है उनको अलग अलग भाग में तोड़ने के लिए अलग करने में भी बैक्टीरिया सहायता करते हैं। Bacteria are the main micro organisms responsible for the decay and decomposition of dead organisms. तो बैक्टीरिया ही मेन है जो सड़े गड़े जो मर जाते हैं, पेड़ पौधे या जानवर जो भी, उनको सड़ाने में ये मदद करते हैं। सड़ जाएंगे, गल जाएंगे तो पूरा मिक्स हो जाएगा, हमारा एनवायरनमेंट साफ रहेगा। In pharmaceutical industry, pharmaceutical industry यानी दवाई बनाने के कारखानों में, मेडिसिन सच एज एंटीबायोटिक्स जैसे कि स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, ये दो नाम हैं एंटीबायोटिक्स के, which are used to treat infections are produced by some bacteria. तो ये जो है कुछ इन्फेक्शंस को ठीक करने में सहायता करते हैं और वो इन्फेक्शन बैक्टीरिया ही पैदा करते हैं। तो आ, Vitamin B is produced from certain types of bacteria. Vitamin B भी कुछ बैक्टीरिया है वो पैदा करते हैं। फॉर्मेशन ऑफ कंपोस्ट, खाद। Compost is a natural method of decomposing organic matter with the help of microorganisms present in the soil. तो ये कंपोस्ट जो है ये भी नेचुरल मेथड से तैयार होता है, जिसमें ऑर्गेनिक मैटर यानी जो भी बायोडिग्रेडेबल पेड़ पौधों से मिलता है ज़्यादातर, या जो भी आपका जीव मतलब जैविक जिसको बोलते हैं, जो भी लिविंग थिंग से बनता है, उनको सड़ा के आपका कंपोस्ट बनता है। The manure formed is safe and adds nutrients to the soil. बहुत सुरक्षित रहता है और अच्छा खासा न्यूट्रिएंट्स मिट्टी में देता है। भाई कंपोस्ट बनाने का तरीका इसमें दिया बहुत सरल है, आप ज़रूर देखो किस तरीके से सब्जी वगैरह के छिलकों से या जो किचन का वेस्ट होता है उससे कैसे हम कंपोस्ट बना सकते हैं। तो आज यहीं तक रखेंगे, ये छोटे से क्वेश्चंस हैं दो, इसको ज़रूर करोगे आप। अच्छा, थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं हम लोग आगे। आपका है तो बड़ा है, काफ़ी चैप्टर है ये, काफ़ी बड़ा चैप्टर है, इट्स अ बिग चैप्टर, <laughs> बहुत बड़ा चैप्टर है भाई। थोड़ा सा और हम लोग आगे पढ़ लेते हैं एक टॉपिक और, हार्मफुल बैक्टीरिया। अब कुछ खतरनाक बैक्टीरिया होते हैं भाई। Certain bacteria causes disease in humans and animals. Some of the diseases caused by bacteria cholera, diphtheria, tuberculosis, tetanus and typhoid. तो कुछ ये बीमारियों के नाम हैं जो बैक्टीरिया से फैलते हैं। Certain bacteria cause plant diseases such as bacterial wilt, black rot of cabbage and fire blight in pear. तो कुछ ये बीमारियाँ हैं जो पौधों में नाम दिए हुए हैं। हम्म, bacterial wilt, black rot of cabbage, cabbage में कैबेज का बीमारी है, फायर ब्लाइट इन पियर, नाशपाती का बीमारी है, ये दिया हुआ देखो फोटो। फूड स्पॉइलेज, खाना खराब करता है, both food both raw and cooked spoiled by the activity of bacteria. भले कच्चा हो चाहे पका हुआ हो, ये आपका खराब करता है। Some bacteria spoil inadequately sterilised can food and produce a deadly poisonous substance called botulin. तो कुछ बैक्टीरिया क्या है जो ठीक ठाक से कैन फूड यानी जो टीन के डब्बों में पैक्ड होते हैं, ठीक ठाक से वो जिनको पैक नहीं किया जाता, उनमें एक बहुत ही खतरनाक जहरीला पदार्थ बोटुलिन बोलते हैं, वो बैक्टीरिया पैदा करते हैं। It leads to a disease called botulism. Some other bacteria cause severe digestive disorders. तो इससे बोटुलिज्म बोल के बीमारी होता है और कुछ अदर दूसरे जो बैक्टीरिया हैं खतरनाक डाइजेस्टिव यानी पेट की बीमारियाँ पैदा करती हैं। यहीं तक रखते हैं हम किंगडम प्रोटिस्टा से नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे। Thank you very much.